सो हे गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आया हूँ मेरी one of the favourite anime series को, जिसका असल में नाम है The Land Of Miracles. और इस सीरीज के जो सीजन टू और सीजन थ्री है वो मुझे बहुत ही ज्यादा पसंद आए थे। इस वीडियो के अंदर मैं सीजन वन को कंप्लीट एक्सप्लेन करने वाला हूँ। उम्मीद है कि आप लोगों को ये वीडियो जरूर से पसंद आएगी। इस कहानी की शुरुआत होती है सन पच्चीस सौ एक के आईसीएस को दिखाते हुए, जिस वक्त पर इस दुनिया में एक बहुत ही बड़ा प्रलय आने वाला था, क्योंकि एक उल्का पिंड टकराने वाला था धरती से, जो कि भरा हुआ था डीमंस से। उसको रोकने के लिए सभी रेसेस ने मिलकर निर्माण किया था सेवन डिवाइन बीड्स का, लेकिन सेवन डिवाइन बीड्स की पावर उसको रोक नहीं पाती, जिसकी वजह से ये धरती सिक्स डोमेन और सेवन ओशियंस में बदल गई थी, जिसको फिर असल में कहा जाने लगा The Land Of Miracles. इसके बाद अब हमें मैजिक डोमेन के एक लड़के को दिखाया जाता है जिसका नाम होता है डेव, जिसको खुद से ही चूज किया था टेम्पल ऑफ विजडम ने। जिस वक्त से उसको पावर्स मिल चुकी होती है बुक ऑफ प्रोफेसी की, और ऐसा मिरेकल सदियों बाद इस धरती पर देखने को मिला है। फिर हमें दिखाया जाता है थंडर सिटी के किंग और क्वीन को, जो कि अपने बेटे को एलिमेंट की पावर्स को दिलाने के लिए ले गए थे, जिसका असल में नाम होता है माइक। और उसकी किस्मत इतनी ज्यादा अच्छी थी, उसको केवल एक एलिमेंट की पावर नहीं बल्कि मिल जाती है पूरे चार एलिमेंट्स की पावर, जो कि असल में होते हैं थंडर, फायर, वाटर और विंड, जिसकी वजह से वो बन चुका होता है फोर एलिमेंटल गॉड माइक। समय के साथ में जब माइक बड़ा हो जाता है तो वो सभी का चहीता भी बन चुका था। थंडर सिटी की कई सारी फीमेल्स ने उसको अपना क्रश भी बना लिया था और एरिना के अंदर उसकी फाइट हो जाती है यहाँ पर जिनियाओ नाम के बंदे के साथ में, जो कि भले ही एक फोर्थ स्टेज का बंदा होता है लेकिन वो माइक के सामने आकर कैसे ही टिक पाएगा जिसके पास में फोर एलिमेंट्स की पावर्स हो। माइक उसको रोकने के लिए अपने थंडर, विंड और कई सारे एलिमेंट्स को यूज कर रहा था, जो नजारे देखते हुए कई सारी बंदियां उसकी फैन बन जाती हैं। लेकिन अब तभी जिनियाओ यहाँ पर अपने one of the strongest attack को यूज करने लगा था, जिस अटैक को भी माइक ने बहुत ही आसानी के साथ में रोक लिया था और हरा दिया होता है जिनियाओ को। माइक उसके पास में पहुंचता है और कहता है कि क्या तुम अब भी फाइट करना चाहते हो, लेकिन तभी माइक को उसके डैड का मैसेज मिलता है, जिसकी वजह से वो तुरंत ही पहुंच जाता है उनके पास में। वो रास्ते में ये कहते जा रहा था कि अब तो मेरी पॉपुलैरिटी ही मेरी खुद के दुश्मन बन चुकी है। साथ ही हमें मैजिक डोमेन के ऊपर डेव को भी दिखाया जाता है, जो कि अब बड़ा हो चुका था। वो भी पहुंच जाता है अपने गॉडफादर यानी कि गवर्नर के पास में। इसका मतलब ये था कि ये लोग अलग अलग डोमेन पर होते हुए भी एक ही ट्रीजर के बारे में बात कर रहे थे। वो दोनों ही डेव और माइक को बताते हैं सालों पहले आए उस कैटास्ट्रॉफी के बारे में, किस तरीके से बनाया गया था सेवन डिवाइन बीड्स को और उनकी पावर्स काम नहीं कर पाई थी, जिनमें से सबसे अलग पहचान होती है पीएलएस बीड की, जिसकी लोकेशन के बारे में पता चल चुका था कि वो है एक बेनाम आइलैंड के ऊपर। इसीलिए वहाँ पर डेव तो जाने के लिए तैयार हो जाता है, लेकिन माइक तैयार नहीं होता, जिसकी वजह से उसके डैड उसको धमकी देते हैं कि अगर तुम मेरी बात नहीं मानोगे तो मैं तुम्हारी माँ से कहलवा कर तुम्हारी शादी करवा दूंगा। इसके बाद फिर तुम ये जानते हो कि तुम्हारे साथ में क्या कुछ नहीं होगा, जिसकी वजह से मजबूरन माइक को अपने डैड की बात माननी ही पड़ती है। उसके डैड कहते हैं कि बेटे इस बात को याद रखना कि पीएलएस बीड हमारे लिए बहुत ही ज्यादा जरूरी है, इसीलिए तुम उसको प्राप्त करने के लिए अपने सारे के सारे एलिमेंट्स को यूज कर सकते हो। जिसकी वजह से माइक खुश होते हुए यहाँ से निकल गया था उस बेनाम आइलैंड की खोज में। लेकिन उसको ये पता भी नहीं होता कि उसकी मुलाकात होने वाली है किसी डेव नाम के बंदे से। इस वक्त तक ये दोनों ही एक दूसरे को जानते भी नहीं थे। दोनों सबसे पहले एक दूसरे को अपने बारे में बताते हैं। माइक को ये पता लगता है कि ये बंदा तो असल में है फिफ्थ लेवल का कंट्रोलर, लेकिन डेव यहाँ पर अकेला नहीं आया था, बल्कि वो तो आया होता है अपने सैकड़ों बंदों की फौज के साथ में।
जो कि सारे के सारे तैयार हो जाते हैं माइक पर अटैक करने के लिए। जो चीज देखकर फिर आकर माइक कैसे ही रुकने वाला था वो भी तुरंत ही फाइट करने लगता है। वो दोनों ही ये समझ चुके थे कि ये जो लड़ाई है वो असल में हो रही है पीएलएस बीड के लिए, लेकिन हर बार ही माइक को ही मुंह की खानी पड़ रही थी। तभी डेव ने उसके ऊपर अपने बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग अटैक्स को कर दिया था, जिसे खुद को बचाने के लिए माइक यूज करता है अपने इलेक्ट्रो यानी कि थंडर पावर को। लेकिन माइक तो गलती से पहुंच चुका होता है उसी आइलैंड के ही ऊपर। लेकिन पीएलएस बीड की तलाश में यहाँ पर एक और शख्स भी आया हुआ था। माइक उस टापू पर पहुंचते ही तुरंत ही आगे जाने लगता है, जिसके पीछे पीछे डेव ने भी जाना स्टार्ट कर दिया था, क्योंकि असल में खाई के अंदर से बहुत ही ज्यादा खतरनाक वेव्स निकल रही थी। इस मोमेंट पर तभी उसके सामने आ जाता है माइक और वो उसके साथ में फाइट भी करने लगता है, जहां पर माइक को डेव की कई सारी ऐसी एबिलिटीज देखने को मिलती हैं जो कि उसने अभी तक देखी भी नहीं थी। डेव तो फिलहाल में माइक को सीरियसली भी नहीं ले रहा था कि वो किसी के साथ में फाइट कर भी रहा है। लेकिन जब ये दोनों फाइट कर रहे थे तो फिर तभी आ जाता है एक और तीसरा बंदा, जो कि असल में होता है सेक्रेड डीमन का बियर वॉरियर, जो कि तुरंत ही अपना मॉन्स्टर ट्रांसफॉर्मेशन करते हुए फाइट करने लग जाता है डेव और माइक के साथ में। और हमें ये देखने को मिलता है कि इस बियर वॉरियर की पावर्स इन दोनों से काफी ज्यादा थी, बस खास होती है तो इन दोनों के पास में अपनी अपनी एबिलिटीज। जिस मोमेंट पर फिर तभी यहाँ पर एंट्री हो जाती है उस बियर वॉरियर के मास्टर की, जो कि असल में होती है एक प्रिंसेस और उसका नाम होता है शेंगलियन लोटस। और ये असल में बिलोंग करती है सिल्वर लोटस क्लेन से, जहाँ पर ये दोनों ही लोटस को अपने बारे में भी बताते हैं। लोटस कहती है कि जब हम तीनों को ही जरूरत है पीएलएस बीड की, क्यों ना फाइट की जाए और जो भी जीतेगा वो पीएलएस बीड को ले जाएगा। लेकिन तभी डेव मौका पाते उस खाई के अंदर छलांग लगा जाता है जब तक कि माइक उससे बात कर रहा था। जो चीज देखते ही माइक तुरंत ही उसके पीछे जाता है, लेकिन शेंगलियान और बियर वॉरियर उसके अंदर जा नहीं पाते। उन्हें खुद भी ये समझ नहीं आता कि आखिर ऐसा कैसे हुआ, इसीलिए अब ये दोनों वेट करने लगते हैं जब तक कि वो दोनों वापस नहीं आ जाते। अंदर की तरफ का माहौल भी एकदम ही गर्माया हुआ था, क्योंकि वो दोनों ये नहीं चाहते कि दूसरे वाले को पीएलएस बीड पहले मिल जाए। इसीलिए जब ये दोनों के दोनों और भी ज्यादा अंदर की तरफ जा रहे थे तब भी फाइट करते हुए ही जाते हैं। लेकिन रास्ते में जो सबसे ज्यादा हालत खराब हो रही थी वो हो रही थी माइक की। माइक हर बार ही उससे बदला लेने की कोशिश करता है, लेकिन वो ऐसा कर नहीं पाता। जिसके बाद अब ये दोनों के दोनों पहुंच चुके होते हैं बेनाम आइलैंड के सेक्रेड टेम्पल के अंदर, और वहीं पर बीचों बीच रखा हुआ होता है एक बहुत ही बड़ा स्टोन, जिसके बारे में जानकारी लेने के लिए दोनों के दोनों जल्दी से उसके पास में पहुंच जाते हैं। माइक डेव से कहता है कि क्या यही है वो पीएलएस बीड, लेकिन आखिर कोई भी बीड इतना ज्यादा बड़ा कैसे हो सकता है कि असल में उसके ऊपर तो पावर अटैक से भी कोई भी असर नहीं होता। डेव उसके बारे में पता करने के लिए जैसे ही उसके करीब जाता है तो अचानक से ही वो स्टोन उसकी पावर्स को सोखने लगता है। माइक को देख के ऐसा लगता है जैसे कि ये बंदा पीएलएस बीड की पावर्स को ले रहा है, इसीलिए वो भी इस बीड को पकड़ लेता है, जिसकी वजह से ये दोनों की दोनों उसी के साथ में चिपक गए थे। लेकिन माइक को ये बात बहुत ही जल्द समझ में आ गई थी कि डेव ने उसको बेवकूफ बना दिया। लेकिन अब ऐसा होने की वजह से उस पूरे के पूरे आइलैंड के ऊपर ही हलचल होने लगी थी। यहाँ तक इसके बारे में बाहर खड़े हुए जैसे उन दोनों को पता चलता है तो वो दोनों भी तुरंत ही नीचे की तरफ ही आने लगते हैं। जो चीज देखकर मिस लोटस भी शॉक हो जाती है कि आखिर ये शील अचानक से कहाँ पर चली गई। पीएलएस बीड के साथ में चिपके हुए माइक डेव से ये कह रहा था कि मैं तुम जैसे घटिया बंदे के साथ में नहीं मरना चाहता, इसलिए ये दोनों के दोनों अपने अपनी पूरी ताकत को लगा रहे थे ताकि वो इससे दूर हो सके। लेकिन यहाँ पर पावर्स के काफी बड़ा धमाका होता है, जिसकी वजह से ये दोनों ही बेहोश हो गए थे।
और फिर उसके कुछ देर बाद ही यहाँ पर आ जाते हैं बियर वॉरियर और शैंगलियन लोटस। लोटस कहती है कि हमें लोगों की बॉडी को तलाशना होगा ताकि हमें पता चल सके पीएलएस बीड के बारे में। बियर वॉरियर तलाशी ले रहा था माइक की और लोटस तलाशी ले रही होती है डेव की, लेकिन उसको कुछ भी नहीं मिलता। इसीलिए तभी वो बियर वॉरियर से कहती है कि मुझे इस लड़के का स्पेस ब्रेसलेट चाहिए, जिसके अंदर माइक ने बहुत ही ज्यादा अश्लीलता भर के रखी थी। इसीलिए उसको अजीब से लगता है और वो कहने लगती है कि हम तो पीएलएस बीड को ढूंढने के लिए आए थे, आखिर वो कहाँ पर गायब हो गया? कहीं ऐसा तो नहीं कि पीएलएस बीड एक इल्यूजन हो सेवन डिवाइन बीड्स को बचाने के लिए। जिस बात से बियर वॉरियर बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ गया था। इसलिए वो कहने लगता है कि मुझे अब इन लोगों का चीर हरण करके इनकी तलाशी लेनी है। जिसके बाद फिर बियर वॉरियर ने माइक के सभी के सभी कपड़ों को ही फाड़ना शुरू कर दिया था, जिसके तुरंत ही बाद फिर वो दोनों के दोनों यहाँ से चले जाते हैं। जहाँ पर जब माइक को होश आता है तो उसे पता लगता है कि उसकी तो इज्जत की धज्जियां उड़ा दी गई। इसीलिए वह कह रहा था कि मैं उस बियर वॉरियर को नहीं छोड़ूंगा, ना तो हमें पीएलएस बीड मिला और ना ही कुछ और। इसलिए वो सारा का सारा ब्लेम लगाने लगता है डेव के ऊपर कि ये सब कुछ हुआ है तुम्हारी वजह से, तुम्हें सारी की सारी चीजें पता होने के बाद भी तुमने कुछ भी नहीं किया, इसीलिए अगर अब तुम दोबारा से मुझे मिलोगे तो मैं तुम्हें बहुत ही बुरी मार मारूंगा। जिसके बाद फिर डेव यहाँ से जा रहा था और माइक उसको काफी सारी गालियां भी बक रहा था। जिसके बाद फिर माइक भी उसी गुफा से बाहर भी आ चुका था, जहाँ पर उसका इंतजार कर रही होती है उसकी डॉल्फिन जिसका नाम होता है ब्लू। इसीलिए उसने तुरंत ही उसके ऊपर बैठ के यहाँ से जाना भी शुरू कर दिया था। इसके बाद अब हमें अगले ही सीन में दिखाया जाता है डेव को, जो कि अपना कल्टीवेशन कर रहा था, जिसकी वजह से उसको पता लग जाता है कि पानी के नीचे से एक बहुत ही बड़ा हमला होने वाला है इन लोगों के ऊपर, क्योंकि अब एक्चुअली में यहाँ पर आ रहा होता है एक बहुत ही बड़े साइज का और पावरफुल सी मॉन्स्टर, जिसे कि अपने जहाज को प्रोटेक्ट करने के लिए डेव ने तुरंत एक फॉर्मेशन को बना दिया होता है, क्योंकि ये सी मॉन्स्टर डायरेक्टली हमला कर रहा था डेव के जहाज के ही ऊपर। और इस मॉन्स्टर के यहाँ पर आने की वजह से सारा का सारा मौसम का नजारा ही बदल चुका था, जो कि जैसे ही डेव के जहाज पर दोबारा से हमला करने वाला था, उसने तुरंत ही अपने सभी के सभी साथियों की हेल्प से बना ली होती है चारों तरफ ही एक एनर्जी शील्ड को। लेकिन मॉन्स्टर का जो पावर लेवल होता है वो सच में एकदम ही अनबीटेबल था, क्योंकि उसने घेर लिया होता है जहाज को और वो उसी को ही अपना टारगेट बनाए हुए था। डेव के साथियों को समझ भी नहीं आ रहा था कि आखिर वो लोग इससे बचे कैसे। डेव देखता है कि ये मॉन्स्टर तो एक्चुअल में है एक सी ड्रैगन, जो कि यहाँ से वहाँ जाकर कैसे भी करके हमला कर रहा था इन लोगों के ऊपर, क्योंकि इसका सबसे पहला एम्बिशन होता है इस जहाज के ऊपर बनी हुई शील्ड को तोड़ना, जिसको वो सक्सेसफुली तोड़ भी चुका होता है। तभी डेव उससे कहने लगता है कि सी ड्रैगन प्लीज मुझे बताइए कि आखिर आप हम लोगों पर हमला क्यों कर रहे हो। सी ड्रैगन कहने लगता है कि तुमने हमारे यंग मास्टर को हमसे छीन लिया। डेव कह रहा था कि माफ कीजिएगा, लेकिन हम आपके यंग मास्टर को तो जानते भी नहीं। जिसकी वजह से गुस्से में आकर सी ड्रैगन ने अपना एक बहुत ही तगड़ा अटैक कर दिया होता है, जिसको डेव ने डॉज करने की कोशिश की थी, लेकिन उसको चोट लग गई थी और इसका सेम टू सेम असर होने लगता है माइक के भी ऊपर। माइक को समझ में नहीं आता कि आखिर अचानक से ही उसको ये चोट कैसे लग गई। वो सी ड्रैगन कहने लगता है कि तुम केवल एक इंसान हो, तुम आखिर मेरे सामने खड़े होने की हिम्मत कैसे कर रहे हो। लेकिन अब डेव के सामने अचानक से ही एक अलग ही लेवल की पावर आ गई थी, जो same to same power feel हो रही होती है माइक को भी, यानी कि इन दोनों के ही बॉडी एक दूसरे के साथ में कनेक्टेड हो गई थी। इसीलिए फिर इसके अगले ही पल माइक वहाँ से गायब होकर पहुँच जाता है डेव के पास में। और ऐसा होने की वजह से वो दोनों ही एक दूसरे को ब्लेम करने लगते हैं कि आखिर तुमने मेरे साथ में क्या किया। लेकिन अभी सी ड्रैगन की प्रॉब्लम फिनिश नहीं हुई थी, इसीलिए वो कहने लगता है कि तुम सभी के सभी नादान इंसानों आज मेरे हाथों से मारे जाओगे। लेकिन अब इन लोगों के समझाने से भी कुछ भी नहीं होने वाला था। माइक तो इस फाइट से ही दूर हट गया था, लेकिन जो सी ड्रैगन होता है उसने माइक के ऊपर भी अपने हमलों को करना शुरू कर दिया था और साथ ही साथ जो हमला डेव के ऊपर हुआ था उससे बचने के लिए फॉर्मेशन का यूज कर रहा था और अपना माइक यूज करने लगता है अपने थंडर एलिमेंट और माइक ने जैसे यहाँ पर अपने विंड एलिमेंट के स्लैशिंग अटैक को यूज किया होता है तो ये वाटर मॉन्स्टर एक ही बार में खत्म भी हो गया था। लेकिन जो रियल ड्रैगन होता है वो अभी भी रुकने वाला नहीं था, क्योंकि अब उसने सीरियसली कई सारे बंदों को पानी के अंदर गिरा भी लिया होता है। यहाँ तक कि इस नाव की भी हालत खराब होना शुरू हो गई थी। इस मोमेंट पर अब जैसे ही वो ड्रैगन दोबारा से हमला करने वाला होता है, डेव अपनी पावर्स को यूज करने लगता है जिसकी बॉडी के अंदर जा रही होते हैं माइक की पावर्स, क्योंकि इन दोनों की ही बॉडी एक दूसरे के साथ में जुड़ी हुई थी। इसीलिए फिर डेव का पावर लेवल बढ़ने की वजह से वो यहाँ पर अपने शीलिंग टेक्निक को यूज कर पाता है। अभी डेव माइक से कहता है कि जल्दी से अपने स्ट्रॉन्गेस्ट अटैक को यूज करो, जिसके लिए पावर कम पड़ने की वजह से डेव ने उसे अपनी पावर्स भी दे दी थी। इसकी वजह से माइक यहाँ पर समन कर पाया होता है अपने one of the strongest attack को, जिसे एक अटैक की वजह से सी ड्रैगन थोड़ा सा पीछे तो हटा होता है, लेकिन अभी भी वो रुकने वाला नहीं था। जिसकी वजह से माइक ये कहने लगता है कि अभी हमने जो किया था अगर वो मैं सच में दोबारा से कर पाऊं तो मैं हम सभी की स्पिरिचुअल पावर तुम्हें देने वाला हूं ताकि तुम हमला कर सको। माइक कहने लगता है कि अगर मैं मर गया तो हम सभी के सभी भी मर जाएंगे, लेकिन फिर भी वो एकदम ही रेडी हो चुका था अपने थंडर अटैक को करने के लिए। यहाँ पर अब डेव ने तुरंत ही दोबारा से उसी टेक्निक को ही यूज करना स्टार्ट कर दिया था ताकि वो सारी की सारी पावर्स को दे सके माइक को, और माइक अपनी उसी पावर की हेल्प से सी ड्रैगन के ऊपर अपने कई सारे हमलों को करने लगता है, जो हमले सी ड्रैगन की हालत को खराब करने के लिए काफी थे। इसकी वजह से फाइनली ये सी ड्रैगन हार जाता है और वो पानी के नीचे चला ही जाता है। इसके हारते ही यहाँ का मौसम भी एकदम साफ हो चुका था और अब माइक आ जाता है डेव के सामने, उससे कहने लगता है कि ये तुमने जो भी किया था वो सच में बहुत ही ज्यादा कमाल का था। वो दोनों ही सोचने लगते हैं कि क्या सच में पीएलएस बीड उन दोनों के अंदर आ चुका है। जो बात रियलाइज होना उन लोगों के लिए सच में एक काफी ज्यादा शॉकिंग न्यूज थी। इसीलिए माइक डेव से कहने लगता है कि जल्दी से मुझे इसके बारे में बता दो कि आखिर ये सब कुछ हुआ कैसे। लेकिन वो दोनों ही ये समझ चुकी होती हैं कि ये जरूर से हुआ है पीएलएस बीड की ही वजह से। माइक डेव को डांटते हुए कह रहा था कि तुम उसकी पावर्स को यूज करते हो और तुम्ही ने मुझे यहाँ पर बुलाया, यहाँ तक कि तुम्हें जो इंजरीज हुई थी उनकी हाफ इंजरीज मेरे ऊपर भी आ गई। जिससे कि इन दोनों के ही बीच में यहाँ पर नोक झोंक होने लगी थी। माइक को जो भी इंजरीज होती हैं वो सेम टू सेम हो जाते हैं डेव के भी ऊपर, जिसकी वजह से माइक को बहुत ही ज्यादा हंसी आ रही होती है डेव के ऊपर। जिन दोनों की ही नोक झोंक अब खत्म हो जाने के बाद वो एक दूसरे के सामने बैठ जाते हैं। डेव यहाँ पर माइक को ये समझाता है कि ये जो पीएलएस बीट है वो हम दोनों के ही शरीर में आ चुका है, जिसकी वजह से हम दोनों की लाइफ एक दूसरे के साथ में जुड़ चुकी है। इसके साथ साथ हम दोनों ही एक दूसरे के पेन और सेंसेस को भी फील कर सकते हैं, यहाँ तक कि एक दूसरे की पावर्स को भी चैनलाइज किया जा सकता है। ये एबिलिटी वाकई में बहुत ही ज्यादा खास होती है। एक और एबिलिटी मिल चुकी थी जो कि होती है टेलीपोर्टेशन। जो बात सुनते ही माइक सोचने लगता है कि यानी कि मैं यहाँ से वापस भी जा सकता हूँ। लेकिन अभी ये दोनों चाहकर भी टेलीपोर्टेशन को यूज नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि अभी इन दोनों में से किसी को भी उसका एक्चुअल पोस्चर मालूम ही नहीं होता। ये दोनों ही ना जाने कितने ही तरीके के पोस्चर्स को यूज करते हैं, लेकिन फिर भी इन लोगों को टेलीपोर्टेशन में कामयाबी नहीं मिली थी। और अब इन दोनों को ही ये बात समझ में आ चुकी होती है कि टेलीपोर्टेशन को यूज करने के लिए इन्हें एक प्रॉपर डिस्टेंस पर बैठना होगा ताकि उस पावर को यूज किया जा सके। जिसके बाद फिर ये दोनों के दोनों अपने अपने हाथों को आगे बढ़ाते हैं पावर को यूज करने के लिए, जिसकी वजह से फिर वाकई में एक ही पल में माइक पहुंच जाता है वापस से अपनी डॉल्फिन के पास में, जिससे कि माइक तो बहुत ही ज्यादा खुश हो रहा था क्योंकि वो डेव से दूर जो हो चुका था। लेकिन माइक वहां पर अपने मन में जो कुछ भी कह रहा था वो सब कुछ सुनाई दे रहा होता है डेव को। इसी वजह से डेव ने अपने आप को एक थप्पड़ मारा होता है जो कि फील होता है माइक को। इसीलिए फिर माइक भी डेव को सबक सिखाने के लिए अपने आप को टॉर्चर करने लगता है। इसीलिए इन दोनों ने कसम खा ली होती है कि ये लोग किसी भी तरीके से इस कर्ज को हटा के ही रहेंगे। इसके बाद फिर अगले ही सीन में दिखाया जाता है गवर्नर पैलेस को, जहां पर डेव ने गॉडफादर को अपनी सारी प्रॉब्लम्स के बारे में बता दिया था। गॉडफादर उसको बताते हैं कि अगर तुम्हें ये कर्ज हटाना है तो इसके लिए तुम्हें ढूंढना होगा किसी कैटलिस्ट को। भले ही हम लोग और ब्लू डेमन वाले इंसान ही हैं, लेकिन उनके और हमारे कॉन्सेप्ट और सिस्टम सभी के सभी एकदम ही अलग हैं। लेकिन तुम्हें ज्यादा चिंता करने की जरूरत नहीं है, तुम्हें बस अपने कल्टीवेशन पे ही फोकस करना होगा। इसके बाद फिर हम माइक को देखते हैं जो कि अपने घर पे जा रहा था, जिसको तभी ख्याल आता है ग्रेट एल्डर का और वही सोचने लगता है कि जरूर से ग्रेट एल्डर के पास में मेरी इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन तो होगा ही। लेकिन तभी माइक के डैड माइक को आसमान से ही खींचकर नीचे गिरा लेते हैं। तो माइक उनको बताता है कि मुझे वहां पर कोई भी पीएलएस बीड नहीं मिला, जिसके तुरंत ही बाद वो बिना कुछ कहे ही यहाँ से चला जाता है। डैड कहने लगते हैं कि जब तुम्हें कुछ नहीं मिला फिर तुम इतने जल्दी में कहाँ पर जा रहे हो। जिसके बाद फिर माइक तुरंत ही पहुंच जाता है अपने ग्रैंड एल्डर के पास में, जो कि उसको यहाँ पर मिल नहीं रहे थे। लेकिन तभी माइक को यहाँ पर स्मेल आ रही होती है उसके ग्रैंडफादर की फेवरेट चीज की, जिसको वो खोज निकालता है और पूरा का पूरा कंटेनर ही उठा के उसको पीने लगता है। नशा होने के बाद माइक यहाँ पर काफी सारी बकवास भी करने लगा था। इसके बाद फिर हम डेव को देख पाते हैं जिसको माइक के मन की सारी की सारी बातें सुनाई दे रही थी। माइक ये कह रहा था कि बहुत ही जल्द मैं इस कर्ज से छुटकारा पाने का तरीका निकाल ही लूंगा। लेकिन डेव ये कहने लगता है कि वो तरीका मैं तुमसे पहले खोज के निकालूंगा। लेकिन तभी डेव के पास में एक छोटा सा बच्चा आ जाता है जिसका नाम होता है योंगजियन, जो कि उससे ये कह रहा होता है कि भाई डेव आप मेरे साथ में क्यों नहीं आए हो घर पर। तो डेव उसी के साथ में यहाँ पर ब्यूटीफुल चीजों को देखने लग जाता है। डेव उस बच्चे को ये बताने लगता है कि इस दुनिया के अंदर किसी भी सुंदर फूल से ज्यादा सुंदर वो इंसान होता है जिसका दिल साफ हो। इस दुनिया में एक इटर्नल फ्लावर भी पाया जाता है जो कि कभी भी नहीं मुरझाता। ये बात असल में उससे कही होती है लॉर्ड ओरिकल ने। वो बच्चा ये कहने लगता है कि मैं अपनी लाइफ में एक बार इटर्नल फ्लावर को जरूर से देखना चाहूंगा। डेव उससे कहता है कि तुम्हें मिस डैंग की बात माननी होगी और समय पे खाना भी खाना होगा। उसके बाद जब तुम बड़े हो जाओगी तो मैं खुद ही तुम्हें इटर्नल फ्लावर को दिखाऊंगा। जिसके बाद हमें अगले ही सीन में दिखाया जाता है माइक को, जो कि पूरी तरीके से खत्म कर चुका होता है अपने ग्रैंड लेवल के वाटर ऑफ लाइफ को। लेकिन अब जैसे यहाँ पर ग्रैंड एल्डर आए होते हैं वो बहुत ही बुरी तरीके से बैंड बजाना शुरू कर दिए थे माइक की। माइक ये कहने लगता है कि एल्डर प्लीज आप मेरी हेल्प कीजिए। एल्डर ये कह रहे होते हैं कि आखिर तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई मेरे वाटर ऑफ लाइफ को चुराने की। तो माइक उनसे कहता है कि ठीक है मैं हार मानता हूँ, लेकिन आपको मेरी हेल्प करनी होगी।
तो
ग्रैंड एल्डर उसकी बॉडी को चेक करते हैं और ये कहते हैं कि तुम तो हम सभी में सबसे ज्यादा हेल्दी हो, आखिर मैं तुम्हारी हेल्प करूं भी तो करूं कैसे, कि मुझे तुम्हारी बॉडी के अंदर कोई भी कर्स फील नहीं हुआ।
से
इसीलिए वो माइक को तुरंत ही उठा के बाहर की तरफ फेंक दिए थे।
ते
फिर तभी माइक के पास में संदेशा आता है उसकी माँ का, जिसके बाद फिर हमें डेव को दिखाया जाता है मिस डैंग के पास में, कि वहाँ पर उस बच्चे की तबीयत कुछ ज्यादा ही खराब हो गई थी, जिसका अगर ठीक तरीके से इलाज नहीं किया गया तो उसकी जान भी जा सकती है।
जिस में जिस है
लेकिन डेव चाहकर भी जिंदगी बचाने वाले फल को खरीद नहीं सकता, क्योंकि वो बहुत ही ज्यादा एक्सपेंसिव होता है।
है
डेव ऑलरेडी मिस डैंग के लिए काफी कुछ कर चुका है, इसी वजह से अब मिस डैंग ये नहीं चाहती कि उनकी वजह से डेव को लाइफ में कोई भी प्रॉब्लम आए। लेकिन फिर भी डेव यहाँ से बाहर की तरफ चला ही जाता है।
जिस
इस फ्रूट को जब वो खरीद कर लेकर आ रहा था तो फिर तभी डेव के पीछे से एक लड़की आ जाती है, जो कि डेव से ये कहने लगती है कि इस फ्रूट को लेने के बदले तुम्हें मेरे साथ में सौदा करना होगा, क्योंकि तुम्हें पैसा चाहिए और मुझे चाहिए तुम। लेकिन डेव उसको अपने रास्ते से हटाता है और आगे जाने लगता है। वो कहती है कि देखो अगर तुम मेरी बात को मानोगे तो मैं तुम्हारी सोच से भी ज्यादा पैसा दे सकती हूँ। लेकिन डेव कहता है कि चिंता मत करो, मैं बहुत ही जल्द तुम्हारा सारा पैसा चुका दूंगा, मुझे तुम्हारे अंदर कोई भी इंटरेस्ट नहीं है क्योंकि तुम मेरे टाइप की नहीं हो। लेकिन ये सारी की सारी बातें सुन रहा होता है माइक, जो कि हंसते हुए डेव से कहने लगता है कि मुझे यकीन नहीं होता कि कोई है जो कि तुम्हें खरीदना चाहता है, चलो कम से कम इस दुनिया के अंदर तुम किसी को तो पसंद आए। लेकिन तभी उसी मोमेंट पर डेव को बुला लिया जाता है पैलेस के अंदर। फिर हम लोग देख पाते हैं माइक को जो कि वापस आ चुका होता है अपनी मॉम के पास में, और वो ये कह रहा था कि उस आइलैंड पर जाना मेरे लिए तो व्यर्थ में ही चला गया। वो कहती हैं कि ठीक है पीएलएस बीट को छोड़ो, तुम मेरी बात को सुनो, कि यहाँ पर उन्होंने काफी सारी तस्वीरों को लगा के रखा होता है, लेकिन माइक उनमें से किसी को भी पसंद नहीं करने वाला था। मॉम ये कहने लगते हैं कि कितना अच्छा होगा जब मेरे पास में भी मेरा ग्रैंड सन होगा। माइक ये कहने लगता है कि मॉम मेरे हिसाब से आपको ज्यादा ही सोचती हो। कहने लगता है कि मैं बचपन से ही आपके इस प्रिटी फेस को देखते हुए आ रहा हूँ और आखिर मैं किसी ऐसे को कैसे चूज कर सकता हूँ जो कि आपसे कम प्रिटी हो। कुछ नहीं तो उसको आपके बराबर या आपसे आधी टैलेंटेड तो होना ही चाहिए। मॉम ये कहने लगती हैं कि हाँ वैसे तुमने बात तो एकदम पते की की है, लेकिन अब मैं कुछ और भी चीज को अरेंज करने वाली हूँ जहाँ पर तुम्हें किसी एक को चूज करना ही होगा अपने लिए। जहाँ से माइक तुरंत ही भाग कर चला गया होता है। और वो ये कहने लगता है कि जब भी मॉम इस बारे में बात करती है मुझे बहुत ही ज्यादा डर भी लगने लगता है। वो सोचने लगता है कि कर्ज की वजह से जब भी मैं अपने पार्टनर के साथ में रहूंगा तो उसके बारे में डेव को भी पता चल जाएगा, इसी वजह से उसे किसी भी तरीके से ये कर्ज हटाना ही है। लेकिन तभी माइक के डैड उसको नीचे खींच लेते हैं। माइक उनको बताता है कि मॉम तो मेरी मैरी करवाने के पीछे तुली हुई है, जिसकी वजह से डैड तुरंत ही माइक को बता देते हैं अपना एक अच्छा सा आइडिया। माइक कहने लगता है कि इन सेवन डोमेन्स में ऐसी कोई भी जगह नहीं है जहां पर मैं ना जा पाऊंगा, इसीलिए वो तुरंत ही यहाँ से निकल चुका होता है एक नई जगह की तरफ। तभी फिर हमें डेव को दिखाया जाता है जो कि पहुंच चुका होता है अपने गॉड फादर के पास में, जो कि उसको ये बताते हैं कि तुम्हारी बॉडी में जो पीएलएस बीड है उसकी सिचुएशन कुछ ज्यादा ही कॉम्प्लिकेटेड हो चुकी है। मैं ये चाहता हूँ कि पीएलएस बीड तुमसे जो भी चाहता है उसे वो करने दो, क्योंकि अब देखो एक नए टूर्नामेंट का भी समय आ चुका है जिसको तुम्हें जीतना ही होगा, जो कि असल में होता है कई सारे सिटीज का कंपटीशन होली सिटी के अंदर।
और दो का
गॉडफादर उससे ये कहते हैं कि मुझे तुम्हारे ऊपर पूरा यकीन है, टूर्नामेंट में जाने से तुम बाहर की भी दुनिया को देख पाओगे।
है।
गॉडफादर ये बताते हैं कि अगर तुम टॉप सिक्सटीन की लिस्ट में भी आ जाओगे तभी तुम्हें काफी सारे रिवॉर्ड्स और प्राइजेस दिए जाएंगे, और अगर तुमने किसी वजह से चैंपियनशिप को ही जीत लिया तो तुम्हें एक आर्टिफैक्ट से नवाजा जाएगा।
लिया।
और मुझे लगता है कि उनमें से एक ऐसा भी ट्रीजर होगा जो कि तुम्हारी बॉडी से पीएलएस बीड के कर्ज को भी हटा पाएगा।
गा।
जिसके बाद हमें अगले ही सीन में दिखाया जाता है होली सिटी को, जहां पर होने वाला था डोमेन्स का कंपटीशन, जहां पर हम लोग कई सारे डोमेन्स के लोगों को देख पाते हैं। वहीं पर माइक और डेव भी अपने आप को छुपाते हुए मौजूद थे, जहां पर फिर तभी हम लोग आता हुआ देख पाते हैं कुछ मॉन्स्टर्स को, जो कि असल में एक पालकी में बिठा के लेकर जा रहे होते हैं एक बहुत ही स्पेशल पर्सन को। डेव ये नजारा देखते हुए सोचने लगता है कि आखिर ये एक आंख वाला डीमन रास्ते को साफ क्यों कर रहा है। यहाँ तक कि सभी लोगों के जैसे वो भी यहाँ पर झुक जाता है। जिस मोमेंट पर तभी एक लड़की गिर जाती है उस डीमन के सामने, जिसको कुचलने से फाइनली बचा ही लिया होता है माइक ने। यहाँ तक कि माइक तो जैसे उस डीमन पर हमला करने की कोशिश करता है तो डेव ने उसको रोक लिया था, क्योंकि ऐसा करने की वजह से खुद माइक ही प्रॉब्लम में आ जाएगा। और ये दोनों ही यहाँ पर एक दूसरे को देख के एकदम ही शॉक हो गए थे। डेव उसको बताने लगता है कि भले ये होली सिटी है लेकिन यहाँ पर राज अभी भी चलता है डीमंस का, तुम्हारा कुछ भी करना बड़ी मुसीबतों को खड़ा भी कर सकता है। माइक उससे कहता है कि मैं तुम्हारे जैसे डरपोक नहीं हूँ और ना ही सहने वाला हूँ। जिसके बाद को सुनकर डेव तुरंत ही यहाँ से चला भी गया था। जिसके बाद फिर हमें अगले ही सीन में दिखाया जाता है होली सिटी के रजिस्ट्रेशन ऑफिस को, जहाँ पर प्राइजेस के बारे में और उन सारी चीजों के बारे में लिखा गया था जो कि इस कंपटीशन में जरूरी होंगे। यहाँ पर जिन ट्रीजर्स के नाम लिखे गए होते हैं, डेव की नजर होती है केवल उस ट्रीजर के ऊपर जो कि उसके कर्ज को हटा सकता है। जहाँ पर दोबारा से माइक और डेव मिल चुके होते हैं। माइक ये कहने लगता है कि मैं उस ट्रीजर से अपने कर्ज को हटा पाऊंगा, लेकिन यहाँ पर जो कंपटीशन है वो असल में रखा गया होता है जोड़ी के लिए, यानी कि कोई भी बंदा यहाँ पर अकेले पार्टिसिपेट तो कर ही नहीं पाएगा। इसीलिए माइक डेव के पीछे जाने लगता है और उसे रिक्वेस्ट करने लगता है, देखो वैसे हम दोनों ही चाहते हैं कि वो कर्ज हमारी बॉडी से दूर हो जाए। तुम खुद ही सोचो जब तुम्हारी मैरी होने के बाद तुम इंटीमेट होगे तो तुम्हारी हर एक फीलिंग मुझे भी तो फील होगी, और अभी हमारे पास में एक बहुत ही अच्छा मौका है इस कर्ज को हटाने का, इसीलिए क्यों ना हम लोग इस कंपटीशन में एक ही टीम में हो जाएं। तो डेव उससे कहता है कि नहीं, मैं तुम्हारे साथ में नहीं हो सकता, जिससे कि वे दोनों ही यहीं पर फाइट करना भी स्टार्ट कर दिए थे। दोनों के ही फाइट के बीच में एक कटहल आ चुका था, लेकिन फिर भी ये लोग रुकने वाले नहीं थे। डेव उससे कहता है कि अगर तुम मुझे प्राइस का सारा बोनस दोगे तो मैं तुम्हारे साथ में होने के लिए तैयार हूँ। और मजबूरन माइक को डेव की ये शर्त माननी ही पड़ती है, जिससे कि अभी दोनों ही एक ही टीम में हो चुके होते हैं और पहुंच चुके होते हैं रजिस्ट्रेशन करवाने के लिए। यहाँ तक कि हमें वहीं पर दिखाया जाता है शैंगलियन को, जो कि इस कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के लिए आई थी। जिसके बाद फिर माइक और डेव दोनों ही अपना अपना रजिस्ट्रेशन करवा ही लेते हैं। शैंगलियन इस बारे में सोच रही थी कि आखिर ये दोनों एक ही टीम में काम क्यों कर रहे हैं। जिसके बाद फिर हमें माइक और डेव को दिखाया जाता है वाइल्डरनेस के अंदर कि पूरी होली सिटी के अंदर सारे के सारे होटल्स ही बुक हो गए थे, जिससे कि इन दोनों को रहने के लिए दिया जाता है एक टेंट। माइक डेव से कहता है कि तुम्हें तो बाहर ही सोना होगा क्योंकि इसके अंदर तो मैं सोऊंगा। और जब डेव एक पेड़ के नीचे बैठकर अपना कल्टीवेशन करने लगता है, माइक उसको डिस्टर्ब करने के लिए कहने लगता है कि अरे वाह, ये टेंट तो कितना ज्यादा कमाल का है, ना तो अंदर यहाँ पर हवा आएगी और ना ही मुझे कोई परेशानी होगी। तभी माइक को रोड साइड पर चिल्लाने की आवाज आती है जहाँ पर बिक रहा था सबसे सस्ता वाला खाना, लेकिन डेव के पास में होती हैं रूखी सूखी रोटियां और वो उन्हीं को ही खा रहा था। जिन दोनों को खड़े खड़े देख रहे होते हैं शैंगलियन और उसका बियर। माइक तभी सिटी के अंदर जाता है और अच्छे से खाना खाने लगता है, जहाँ पर उसकी प्लानिंग के बारे में पता लगाने के लिए पहुंच जाती है शैंगलियन और वो कहती है कि तुम यहाँ पर जो कुछ भी खाओगे उसका सारा पैसा मैं चुका दूंगी, कि मैं तुमसे उस बात के लिए माफी लेना चाहती हूँ जो कि हमारे बीच में पहले हुई थी। उससे जानने की कोशिश करने लगती है कि आखिर वैसे पीयरलेस बीड कहाँ पर है, लेकिन माइक तो इतना ज्यादा चालाक होता है कि वो उसको कुछ भी नहीं बताता, बल्कि भरपेट खाना खाता है, वो भी महंगा वाला। शैंगलियन उससे पूछते हैं कि वैसे तुम दोनों पहले लड़ रहे थे लेकिन अब साथ में ही काम क्यों कर रहे हो। माइक चालाकी दिखाता है और उसको कुछ भी नहीं बताता। देखने में तो ऐसा लग रहा था जैसे कि उसने पूरी होटल का ही खाना खत्म कर दिया हो और फिर वो तुरंत ही यहाँ से चला भी गया था। इसके बदले में शैंगलियन को चुकाने पड़ते हैं पूरे पंद्रह सौ सिल्वर कॉइन्स। इसके बाद अब हमें रात के समय में दिखाया जाता है डेव को और उसके पास में भी अब पहुंच जाते हैं शैंगलियन, जिसके साथ में बातें करते हुए और जाते हुए देख लिया था माइक ने। शैंगलियन यहाँ पर डेव से भी उन सवालों के जवाब निकलवाने की कोशिश कर रही थी, लेकिन डेव भी उसको बेवकूफ बनाता है और कहता है कि मैं यहाँ से नहाने के लिए जा रहा हूँ। वो झील में नहाता है तो माइक भी पहुंच जाता है उसी झील में छलांग लगाकर। माइक डेव से यह कह रहा था कि वैसे जो शैंगलियन है क्या तुम उसको लाइक करते हो और वैसे क्या तुम मुझे बताओगे कि आखिर तुम्हें कौन सी टाइप की चाहिए। लेकिन डेव तो उसको कुछ भी नहीं बताता, बल्कि ये कहता है कि तुम मेरे सामने कमजोर हो, शारीरिक तौर से नहीं बल्कि दिमागी तौर से कमजोर हो। डेव माइक से ये कह के चला जाता है कि हमें किसी भी हाल में इस कंपटीशन को जीतना ही होगा। जो बात तो माइक भी सोच रहा था कि हाँ उसे किसी भी हाल में जीतना ही होगा। शैंगलियन अपने बियर का ऐसे कहती है कि हमें उन दोनों पे ही नजर रखनी होगी। जिसके बाद अब फाइनली वक्त आ चुका होता है इस कंपटीशन के स्टार्ट होने का, जहां पर जितने भी लोगों ने इसमें पार्टिसिपेट किया था वो सभी के सभी तो आ ही चुके थे, साथ ही साथ दर्शकों की भी कमी नहीं होती, जिनका स्वागत भी काफी शानदार तरीके से किया जाता है कि फाइनली ये सभी के सभी आ चुके होते हैं होली सिटी के एरिना के अंदर। जिसके बाद अब यहाँ पर एंट्री होने लगती है मेजर रेफरीज की, जो सभी के सभी देखने में भी लग रहे थे जैसे कि ये हो डीमन कल्ट से। फिर यहाँ पर स्वागत किया जाता है मिस्टर लुओशी का, जिन्होंने यहाँ पर एक बहुत ही ग्रैंड लेवल की एंट्री मारी थी कि वो ही असल में होते हैं इस सिटी के लॉर्ड। माइक को ये बता रहा था कि हाँ ये देखने में तो इंसानों के जैसे ही होते हैं, लेकिन इन लोगों के अंदर होती है मॉन्स्टर्स और डीमंस की स्पिरिट, क्योंकि पहले के वक्त में सभी के एंसेस्टर इंसान ही तो हुआ करते थे। माइक ये कहने लगता है कि कितनी बुरी बात है, यहाँ का लॉर्ड ही एक डीमन है। डेव कहता है कि चिंता मत करो, एक दिन हम लोग भी स्ट्रॉन्ग बन जाएंगे। इसके बाद फिर लुओशी कहता है कि ठीक है अब इस बैटल को शुरू किया जाए, जहां पर अब हमें बताया जाता है कि इस कंपटीशन के अंदर करीबन 48 जोड़ियों ने भाग लिया है। जिसके बाद अब यहाँ पर फर्स्ट राउंड में प्रेजेंट किया जाता है डेव और माइक के साथ में वे लियांग और मैंग जियो को। लुओस ये नजारा देखकर शॉक हो जाता है क्योंकि मैजिक डोमेन और ब्लू डोमेन वाले साथ में काम कर रहे थे। जिसके तुरंत ही बाद अब यहाँ पर फाइट स्टार्ट भी हो गई थी। माइक सीधा ही जाके टकरा जाता है वे लियांग से, जिसके ऊपर वो कर रहा होता है अपने विंड अटैक्स को। जिसके बाद फिर वे लियांग यूज करने लगता है अपने मॉन्स्टर ट्रांसफॉर्मेशन को, जिससे कि अब यहाँ पर उसका मुकाबला करना शुरू कर दिया था डेव ने। माइक यहाँ पर फाइट करने लगता है मैंग जियो से। हम देख पाते हैं कि डेव तो यहाँ पर वाकई में वेलियांग को बराबरी की टक्कर दे रहा था, बल्कि वो तो अपने काफी सारे स्ट्रॉन्ग अटैक्स को भी कर रहा था वेलियांग के ऊपर। लेकिन तभी हम माइक को देख पाते हैं जिसको मैंग ने अपने थॉर्न्स के बीच में फंसा लिया था, जिनको क्रश करने के लिए माइक यूज करता है अपने थंडर को, जिसकी वजह से वाकई में ये फर्स्ट राउंड काफी ज्यादा लाजवाब साबित होता है। सभी लोग यहाँ पर माइक और डेव की पावर्स को देखकर एकदम ही शॉक रह गए थे। जिसके तुरंत ही बाद अब वेलियांग और मैंग जू दोनों ही दोबारा से अटैक करने के लिए आने लगते हैं, जहाँ पर इन दोनों ने ही चालाकी के साथ में डेव को अपने जाल में फंसा लिया था। तो माइक स्पीड के साथ में उसकी हेल्प करने के लिए जा रहा था, लेकिन उसका मुकाबला करने के लिए सामने आ जाता है वेलियांग, जिसकी वजह से हमें यहाँ पर वाकई में काफी खतरनाक टक्कर देखने को मिल रही थी। डेव बार बार और लगातार अपने विंड अटैक्स का यूज कर रहा था, लेकिन मैंगजू ने अपनी पावर्स का यूज करते हुए डेव को काफी खतरनाक तरीके से फंसा लिया था। माइक को रोकने में लगा हुआ होता है वेलियांग, लेकिन फिर तभी हम यहाँ पर आसमान को बदलता हुआ देख पाते हैं, जिसके अंदर से बाहर निकल के आ जाता है एक बहुत ही बड़ी साइज का एस्ट्रॉइड, जो कि माइक और डेव दोनों से ही टकराकर उन दोनों को जान से मार देगा। माइक कहता है कि अब तुम लोग अपनी हद को पार कर चुके हो, इसकी वजह से वह वेलियांग को फेंक देता है उसी एस्ट्रॉइड के ऊपर। लेकिन वेलियांग इतना ज्यादा स्ट्रॉन्ग होता है कि वो उसी एस्ट्रॉइड को फेंक देता है डेव के ऊपर, जिसकी वजह से उसकी जान खतरे में आ गई थी। माइक को यह पता होता है कि अगर डेव किसी भी हाल में मारा गया तो माइक भी मारा जाएगा। इसी वजह से अब वो अपनी फुल स्पीड के साथ में बढ़ने लगता है डेव की हेल्प करने के लिए, जहाँ पर हम डेव को भी देख पाते हैं जिसने केवल एक ही झटके के साथ में सभी के सभी थॉर्न्स को काट के रख दिया था। डेव को यह पता होता है कि अगर उसने जल्द से जल्द कुछ नहीं किया तो इसी तरीके से यह फाइट चलती रहेगी, क्योंकि अब दोबारा से उसको घेर लिया गया था और वह एस्ट्रॉइड भी उसी से ही टकराने वाला था। तो फिर डेव तुरंत ही पीएलएस बीड की एबिलिटीज को यूज करने लगता है, जिसकी वजह से माइक की जो पावर्स होती हैं वो पहुंच जाती हैं डेव के पास में, जिससे कि वो एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग शील्ड को बनाता है और माइक को बचाता है और अपने आप को भी बचा लेता है। इतने ज्यादा स्ट्रॉन्ग शील्ड की वजह से वो एस्ट्रॉइड भी उसका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाता, बल्कि उसी शील्ड के अटैक से उसने बहुत ही बुरी हालत कर दी होती है वेलियांग की। डेव का पावर लेवल इतना ज्यादा बढ़ चुका था कि वह बहुत ही आसानी के साथ में अपनी पावर का यूज करता है और मैंग जी को एक जगह पे फंसा ही देता है, जिसकी हेल्प करने के लिए अब जैसे ही आने वाला होता है वेलियांग, तो उसके ऊपर अपने फायर अटैक्स को यूज करना स्टार्ट कर दिया होता है माइक ने, जो कि बार बार लगातार अपने हमलों को करते हुए उसकी हालत को ही खराब करने लगता है, जिसने कितने ज्यादा बड़े और ग्रैंड लेवल के अटैक को समन कर लिया था। उसको रोकने के लिए खुद रेफरी को तक बीच में आना पड़ता है, जिससे कि अब तुरंत ही माइक और डेव दोनों को ही इस फर्स्ट राउंड का विजेता घोषित कर दिया गया था।
ता
ये वाला राउंड देख के सभी लोगों को तो एकदम मजा ही आ चुका था। यहाँ तक कि लुओशी का भी इसमें इंटरेस्ट बढ़ चुका था, क्योंकि उसने कभी भी ये सोचा नहीं था कि इंसान इतनी ज्यादा प्रोग्रेस को कर रहे होंगे।
ता
जिसके बाद अब हमें अगले ही सीन में दिखाया जाता है माइक और डेव दोनों को ही। माइक उस पर गुस्सा करते हुए कह रहा था कि आखिर तुम मेरी पावर्स को बिना पूछे यूज कैसे कर सकते हो, क्योंकि तुम नहीं जानते कि तुम्हारी वजह से मेरी जान तो खतरे में आ गई थी।
ही हो
डेव उससे कहता है कि मुझे जीतने के लिए जो कुछ भी करना पड़ेगा मैं जरूर से करूंगा।
गा
माइक डेव से कहता है कि हाँ, उन दोनों की पावर्स हमसे कम थी, लेकिन कोलेब्रेशन होने के बाद उनका एक्सपीरियंस इतना ज्यादा कमाल का होता है कि वो हमें हराने की भी ताकत को रखते हैं।
उन है
उससे कहता है कि अगर मैंने तुम्हारी वक्त रहते पावर्स की यूज ना किया होता तो हम लोग वहीं पर हार जाते।
ते
वैसे हम दोनों को ही साथ में फाइट करने की प्रैक्टिस करनी चाहिए।
ये
माइक उससे कहता है कि ठीक है, केवल अपनी पावर्स को एनहेंस करने के लिए ही मैं ऐसा करूंगा। सबसे पहले हम दोनों को एक दूसरे के स्किल्स के बारे में जानना होगा।
गा
जिसके बाद अब ये दोनों के दोनों समंदर के किनारे जाकर अपनी अपनी प्रैक्टिस को करने लगते हैं और हमें इन दोनों की ही काफी सारी गजब की एबिलिटीज को दिखाया जाता है।
है
दोनों ने ही अपने टारगेट्स को भी बना के रख लिया था और वो उसी के ऊपर ही हमले कर रहे थे। इन दोनों का कॉम्बिनेशन वाकई में इतना ज्यादा लाजवाब दिखाई दे रहा था, मानो ऐसे लगता है जैसे कि ये दोनों ही बचपन से साथ में ही ट्रेनिंग करते हुए आए हों।
ते ता
माइक उससे कहने लगता है कि अब हम लोग अटैक को डिफेंस के तौर पर और डिफेंस को अटैक के तौर पर यूज करेंगे, जिससे कि हमारे ओपोनेंट को पता ही नहीं चलेगा कि आखिर होने क्या वाला है।
है
माइक ने उस पुतले के ऊपर तस्वीर लगा के रखी हुई होती है डेव की, इसीलिए डेव यहाँ पर सबसे पहले माइक की बैंड बजाना शुरू कर दिया था, जिनके ऊपर नजर होती है एक मॉन्स्टर की, जो कि असल में कल इनके ही ओपोनेंट बन जाएंगे।
ता।
इसके आगे का कंपटीशन भी बहुत ही जल्द आ जाएगा।